हेलो एवरीबॉडी, नमस्कार। मैं हूं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड। आप सभी का स्वागत करता हूं ias adda 247 के इस यूट्यूब चैनल पर। आज का ये जो आप देख रहे हो टॉपिक कि यूपीएससी ias prelims 2023 में attempt दें या ना दें और कैसे Decide करें। अम, देखिए, मैं बिल्कुल नहीं चाहता था कि इस टॉपिक को, या फिर हमारी टीम बिल्कुल नहीं चाहती थी कि इस टॉपिक को हम अभी लेकर आएं, क्योंकि अभी इसका कोई औचित्य नहीं समझ में आ रहा, अभी कोई मतलब नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि it's too early to Decide कि यार दें या ना दें, क्योंकि अभी भी 5 महीने बाकी हैं। एक बड़ी रीजन है जिसके वजह से आज ये टॉपिक हम ले रहे हैं, और वो क्यों ले रहे हैं, because हमारी जो पेड क्लासेस होती हैं, जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी एनरोल कर चुके हैं, जिन्होंने सब्सक्रिप्शन ली है, जिन्होंने डिस्काउंट्स में कोर्सेज लिए हैं, बहुत बड़ी मात्रा में इन सबके डाउट थे। और मैं one to one mentorship session लेता हूं एवरी संडे। तो आपको पता है अभी कल संडे था, तो काफी सारे ऐसे बच्चों ने मुझसे ये सवाल किया कि सर 2023 में attempt दूं या ना दूं। और मैं जान के ये मतलब शॉक में रह गया कि अभी तो, अभी तो आपको और आधी जंग अभी बाकी है, अभी 4-5 महीने हैं, आप अभी क्यों कह रहे हो भाई। अगर आप, अ, 28 मई को प्रीलिम्स है, 20 मई को, 21 मई को, या फिर अप्रैल एंड में अगर आप पूछते, मई शुरुआत में आप पूछते, तो शायद मैं समझ सकता था कि हाँ कुछ, अ, हो सकता था, कोई, कोई प्रॉब्लम है, या फिर कोई किसी, अ, अ, तैयारी नहीं है, या फिर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, डर लग रहा है। अभी क्यों? सो, खैर, अ, it's always prevention is better than cure. So let us prevent those things, let us prevent those thoughts जो हमारे मन में आ रहे हैं। हमारे थॉट्स की क्लैरिटी होनी चाहिए। अगर हम लाइफ में क्लियर हैं कि क्या करना है, कि मुझे जाके आज 3 घंटे पढ़ना है, अगर हम क्लियर हैं, मुझे जाके आज पॉलिटी का पंचायती राज पढ़ना है, मुझे जाके आज ज्योग्राफी का फिजियोग्राफी पढ़नी है, या फिर, अ, लैंड, अ, सीलिंग एक्ट पढ़ना है, तो क्लैरिटी, मेरा बस एक ही उद्देश्य था इस सेशन को लेने का कि क्लैरिटी होनी चाहिए। तो चलिए, अम, हम शुरू करते हैं इस सेशन को। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, अ क्विक सेशन, इसीलिए मैंने इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में रखा है, लाइव फॉर्म में नहीं रखा है। आपको कोई भी डाउट हो इस पूरे वीडियो के दौरान, कमेंट सेक्शन आपके लिए ही बना है, तो कमेंट सेक्शन में आप अपने कमेंट्स को लिखें और हम एट द राइट मोमेंट उसको रिप्लाई करेंगे और फिर एक और सेशन ले लेंगे, डिस्कशन ले लेंगे। That's not a big deal, लेकिन let us start the session first, ठीक है। सो Decide करें या ना करें, मतलब कैसे हम ये तय करें कि अपना यूपीएससी का जो हमारा अगला attempt है जो 2023 में मई में है, वो दें या ना दें, है ना।
So let us start. ये मैंने खोल लिया, मुझे लगता है कि आप लोग अभी इस फेज में हैं। आप में से जो लोग अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, मुझे लगता है जैसा ये बालक है इस फेज में, ये खड़ा है बीच रास्ते में, इधर जाऊं यस, इधर जाऊं नो, दूं attempt ना दूं, है कि नहीं? हाँ, मुझे लगता है आप लोगों में से कई सारे लोगों का ये स्टैंड है और होना भी चाहिए। अम, हमें डायलेमाज होते रहते हैं, है ना, क्राइसिस ऑफ कॉन्शियंस होता रहता है, लेकिन हम लोग हैं यहाँ पे जहाँ पे इन सारी चीजों में आपको मदद करेंगे। So let us talk about first कि उन स्टूडेंट्स का जिनको लगता है मेरे हिसाब से, हमारे हिसाब से, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से किसको नहीं देना चाहिए ias prelims 2023। देखिए, ये मैंने खुद से आज बैठ के बनाया है, ये मेरी कॉपी है, इसको मैंने पेन डाउन किया है based on my experiences, based on the experiences I have learned from various other faculties, various other, uh, students, toppers. एक बेसिक फॉर्मूला मैंने बनाया है कि इन इन लोगों को इस कैटेगरी में रखना चाहिए, वो ना दें, और इन इन कैटेगरी में रखना चाहिए, वो लोग दें। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा वो लोग कौन है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं हु शुड नॉट गिव। ठीक, सबसे पहले हम दो चीज पे आते हैं। ये डिवाइड होता है दो फंक्शंस में। ठीक, एक होता है वो अभी हम आपको बताते हैं, ये हमारा पीडी है। ठीक, पीडी क्या होते हैं वो भी आप बताते हैं। फर्स्ट, ये वो कैंडिडेट्स हैं जिनको नहीं देना चाहिए, जिनका अभी तक का यूपीएससी syllabus शुरुआत ही नहीं हुई है, स्टार्ट नहीं हुआ है। ठीक है, जिनका यूपीएससी syllabus ही नहीं स्टार्ट हुआ है, मतलब आपने सिलेबस तो देख लिया है, पढ़ना अभी शुरू नहीं किया है, या फिर आपने पढ़ने की कोशिश की लेकिन दिमाग भटक गया है ना, अभी आपने शुरू भी नहीं किया है, खत्म तो छोड़िए, बीच राज का छोड़िए, उन लोगों को नहीं देना चाहिए। दूसरा है कि आपने N C, N C E R T की तरफ बिल्कुल नहीं देखा है, आपने एनसीईआरटी की तरफ बिल्कुल नहीं देखा है कि एनसीईआरटी का मुझे कैसे कवर करना है, क्लास 6 से कवर करनी है, क्लास 10 से, क्लास 11 से, मेरी अपनी इस टॉपिक को लेके कितनी समझ है, मैं कितना सहज हूं इस सब्जेक्ट को लेके, कब तैयारी करनी चाहिए, रिवीजन कब करनी चाहिए एनसीईआरटी की, कौन सी एनसीईआरटी, ये सारी की सारी चीजें अगर आपने नहीं की है तो भाई मत दीजिएगा। ठीक है, दूसरा आता है हमारा ऑप्शनल। यूपीएससी का ऑप्शनल वेरी वेरी क्रूशियल। आपका ऑप्शनल डिसाइड ही नहीं हुआ है अभी तक, स्टिल कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सा ऑप्शनल लेकर चलें।
अभी तक अगर ऑप्शनल नहीं हुआ है तो आप मत दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अगर आपका प्रीलिम्स निकल भी गया, चलिए मान लेते हैं कि प्रीलिम्स आपका निकल गया है ना, तो मेंस में बैठने का जो, अ, डर आपको सताता रहेगा, एग्जाम में आप क्या करोगे शायद आप ही जानते हो, ठीक है। आंसर राइटिंग अभी तक नहीं शुरू की है, आंसर राइटिंग अभी तक शुरू ही नहीं की है, और वही कॉलेज वाले टाइम्स पे आप हैं, लिखने में, अ, चार पांच पैराग्राफ लिख दे रहे हैं ना, उसका इंट्रो बॉडी कंक्लूजन है, क्वेश्चंस को समझ ही नहीं रहे हैं, है ना। तो अभी तक आपने आंसर राइटिंग नहीं शुरू की है तो आप रहने दीजिएगा, क्योंकि फिर मैं कह रहा हूं प्रीलिम्स निकलने के बाद you will not get time actually. So हमारी तैयारी प्री प्लस मेंस के साथ होती है, सिर्फ और सिर्फ प्री पर्सपेक्टिव नहीं होती है। दिख रहा है आप लोगों को, है ना। अब हम आते हैं कि भाई आपका अभी तक कोई टाइम टेबल नहीं है, नो टाइम टेबल, है ना, कोई फिक्स स्केड्यूल नहीं है। स्केड्यूल भी लिख देता हूं, कोई भी फिक्स स्केड्यूल नहीं है आपका। कभी भी आप पढ़ना चालू कर दे रहे हैं, कभी भी कोई भी सब्जेक्ट उठा ले रहे हैं, कोई वीडियो देख ले रहे हैं, है ना, किसी दूसरे की स्ट्रेटजी आप फॉलो कर रहे हैं, तो आप अभी ये attempt मत दीजिए, ठीक है। इसके बाद भी कुछ और पैरामीटर्स हैं, जैसे कि आप बुक लिस्ट और रिसोर्सेज, बुक लिस्ट और रिसोर्सेज आपके पास नहीं है, है ना। कि कुछ मान लीजिए कि आपको पॉलिटी पढ़नी है या फिर जी एस वन का पढ़ना है या आपके ऑप्शनल का पढ़ना है या करंट अफेयर्स पढ़ना है, आपके पास बुक लिस्ट नहीं है, चाहे वो ई बुक के फॉर्म में हो चाहे वो हार्ड कॉपी के फॉर्म में हो, अ, आपके पास रिसोर्सेज नहीं है। तो जब है ही नहीं तो कहां से पढ़ोगे आप, है ना। मत पढ़िए, मत दीजिए, मतलब attempt मत दीजिएगा। उसके बाद आता है कि करंट अफेयर्स, अब आधा साल बीत गया है और अभी तक आपने करंट अफेयर्स का नामो निशान नहीं है, है ना। करंट अफेयर्स आप कहां से पढ़ते हो? करंट अफेयर्स आप पढ़ते हो न्यूज़ चैनल से, जो main stream news channel media है, आज तक, अ, इन, इन चैनल्स के थ्रू, एबीपीपी न्यूज़ से आप पढ़ रहे हो, तो वैसे तैयारी नहीं होगी। आपने अभी नाम ही नहीं सुना है योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन का, डाउन टू अर्थ मैगजीन का, आपने अभी किसी चैनल को नहीं फॉलो किया है, आपने अड्डा आईएएस के चैनल को Subscribe नहीं किया है, फॉलो नहीं किया है, एक बार रेगुलर आप नहीं हो या किसी भी चैनल पे आप रेगुलर नहीं हो, तो मत दीजिएगा। करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव में, ठीक है। और, अम, मिनिमम देखो दोस्तों, अब मिनिमम एक साल की प्रिपरेशन तो चाहिए ही चाहिए। अगर आपको लगता है कि आप अभी से अभी से बिल्कुल आपका पृष्ठभूमि कुछ नहीं है ऐसा और अभी से आप चाहते हैं तैयारी करना, तो शायद चांसेस थोड़े से कम हैं। अगर आपकी पृष्ठभूमि अच्छी है, आप ग्रेजुएशन ठीक ठाक सब्जेक्ट्स में किया है, एनसीईआरटीज ठीक से कंप्लीट है, आपको पता है कौन सा ऑप्शन लेना है, तो थोड़ी गुंजाइश है। लेकिन अगर ये सारे पैरामीटर्स हैं फिर भी आप चाहते हैं कि भाई मैं कर सकता हूं, तो सोचना पड़ेगा इस बारे में आपको। तो हमने क्या डिस्कस किया कि भाई वन ईयर या 1.5 ईयर तो मिनिमम है इस पूरे के पूरे प्रक्रिया में, ठीक है। ये तो कुछ हो गई फैक्चुअल बातें जो आपके पास अगर ये सारी चीजें नहीं हैं तो प्लीज आप अगले साल के लिए 24 के लिए तैयार रहिए और पहले ये सारी चीजें कंप्लीट करिए, क्योंकि इन सारी चीजों को कंप्लीट करने के लिए भी एटलीस्ट आपको रूटीन में होना पड़ेगा, रेगुलर होना पड़ेगा, एक महीने का टाइम चाहिए, ठीक है। तब तक आपका जनवरी एंड आ जाएगा। मैंने ये जो पीडी लिखा है, पीडी का मतलब क्या है? पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव में, है ना। आपका जो, जो नजरिया है यूपीएससी को लेके वो थोड़ा सा कैजुअल है, है ना। कैजुअल यानी कि आप सीरियसली नहीं ले रहे हो उसको, आप एक अलग प्लान बी लेके चल रहे हो इसको, है ना, कि चलो एग्जाम में बैठ के दे देते हैं। लोग कहते हैं कि चलो हम टेस्ट द वाटर्स, आखिर चख तो लेते हैं कि यूपीएससी का एग्जाम कैसा होता है, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन कैसा होता है। टू टेस्ट द वाटर्स मत दीजिएगा, मैं बता रहा हूं, क्योंकि एवरी attempt काउंट्स। अगर आपको वाकई में इस परीक्षा में सफल होना है तो एक एक attempt, एक एक attempt बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। वो सुना है ना, वो ओम शांति ओम में डायलॉग है कि क्या था, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो, किसमें था, जिसमें भी था भाई, लेकिन इंपॉर्टेंट है भाई। One each attempt is very very important. आपने देखा होगा मैंने अभी न्यूज़ कवर किया है, UPSC extra attempt लोग मांग रहे हैं, उनसे पूछिए जिनके छह attempt खत्म हो चुके हैं, उनसे पूछिए जिनका छठवां attempt इस बार नहीं हुआ मेंस, उनसे पूछिए जो 2023 में जिनका सिक्स्थ और लास्ट attempt होगा। सो, ये वाला जो एरिया है पर्सनालिटी डेवलपमेंट, ये है ना, पर्सनालिटी, आप दूसरों की पर्सनालिटी को मिमिक करते हो, है ना, उसको देख के अपने आप को अपनी स्ट्रेटजी बनाते हो, उसको देख के अपने आप को उसकी तरफ मिमिक करते हो, उसकी तरह उठना, उसकी तरह बैठना, उसकी तरह तैयारी करना, जबरदस्ती बुक शॉप पे जाना, सिर्फ और सिर्फ निकले हैं तो हम बुक खरीद ही के आएंगे, मतलब बुरा लगेगा खाली हाथ वापस लौट आए तो। तो ये सारी चीज़ मत करिएगा, नहीं निकल पाएगा इस, इस, इस तरीके से। अगर आप पढ़ेंगे, इस तरीके से करेंगे तो आप ये वाला attempt मत दीजिएगा, ठीक है।
2024 में आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। ये सारी चीजें अगर आपने नहीं तैयारी की है, अगर आप इस श्रेणी में आते हैं तो देखिए बुरा मानने वाली बात नहीं है, लेकिन ठीक है, कम से कम आपका क्लैरिटी तो हो जाएगा कि हाँ मुझे 2024 के लिए मैं क्लियर हूं, मैं अपना एब्सोल्यूट एम जो है साधूंगा 2024 में, 2023 में नहीं करूंगा। ठीक है, मजाक में थोड़ी देना है, एग्जाम है, कोई मजाक थोड़ी है। नहीं दीजिए जब आपका ये सारी चीजें कवर नहीं हो तो। ठीक है, समझ में आ गया? कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। अब हम तुरंत चलते हैं उस पे जहां स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं दें या ना दें, और मेरी राय में उनको देना चाहिए, वो कौन से कैटेगरी के स्टूडेंट्स होंगे। ठीक है, हम आते हैं इधर, किसे देना चाहिए। ठीक है, पेज पलट ले हम। Who should give attempt? देखिए, एवरी attempt मैटर्स। अगर आप इस बात को बहुत सीरियसली लेते हैं, अगर आप बहुत सीरियस हैं पढ़ने में, अगर आप बहुत डेडिकेटेड एस्पिरेंट हैं, ठीक है, बाकी सारी चीजें अभी हम बाद में बात करेंगे, but if you literally literally want yourself to see in in yourself in the next merit list 2023 में, तो फिर यू आर हियर, इसमें इस श्रेणी में आप आते हैं। ठीक है, मन बदल, कहते हैं ना कि नजर बदलिए तो नजारा बदल जाता है, सोच बदलो तो सितारा बदल जाता है। तो अगर आपने सोच बदल दी है तो आप दे सकते हैं। ठीक, दूसरा, जिसका लगभग 50 से 70% सिलेबस जो है कंप्लीट हो चुका है, कवर हो चुका है यूपीएससी का। ठीक है, 50-60% सिलेबस जो है कवर हो चुका है, बाकी मुझे पता है इन प्रोसेस होगा, आप कर लोगे। ठीक है, जिसका लगभग 50 से 70% ऑप्शनल का जो सब्जेक्ट है, ऑप्शनल, ठीक है, आधा या फिर ऑप्शनल का लगभग आधे से ज्यादा आपका पूरा हो चुका है। मैं पूरा हो चुका है कि बात कर रहा हूं, मतलब मुझे यकीन है कि आप लोग ऑप्शनल चुन चुके होंगे अपना। ठीक है, ये पूरा हो चुका है और जनवरी एंड फरवरी मिड तक आप कंप्लीट कर लोगे, ये विश्वास है। ठीक है, आप लोग दीजिएगा ये attempt. और करंट अफेयर्स के लिए, जो करंट अफेयर्स है उसके लिए आप किसी लेजिटिमेट सोर्स को फॉलो कर रहे हैं, है ना, किसी एक या दो मैगजीन को आप करंट अफेयर से बिल्कुल टच में हैं, किसी एक या दो यूट्यूब चैनल को या अपने फेवरेट फैकल्टी को, है ना, करंट अफेयर के लिए आप अपनी एक नोट्स बना रहे हैं, है ना, उसको रिवाइज करने के लिए आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं समय समय पे, है ना। तो ये सब इस प्रोसेस में अगर आप हैं तो आप दे रहे हैं, आप दीजिए एग्जाम। ठीक, पांचवा आता है कि भाई आंसर राइटिंग, मेंस की आंसर राइटिंग अगर आप कर रहे हो डेली, अगर आप एक घंटा थर्टी मिनट्स या, या तीस मिनट या एक घंटा या उससे ज़्यादा आप आंसर राइटिंग में लिख रहे हो, यानी कि एटलीस्ट छः से आठ क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हो या चार से छः क्वेश्चंस आप लिख रहे हो, तो आप दीजिए परीक्षा, ठीक है। आप उस प्रोसेस में हैं, ठीक है, क्योंकि अभी हम उस प्रोसेस में हैं इस एग्जामिनेशन की तैयारी हम करेंगे और मार्च तक सब कुछ कंप्लीट करके हम फिर, हम्म, अप्रैल मई में प्रीलिम्स की स्पेसिफिक तैयारी करेंगे। ये हो गई चीज़ें। और चीज़ें क्या हैं, N C R T, N C E R T, N C R T complete हो चुकी होगी, मुझे इतना उम्मीद है। एटलीस्ट आप पहला या दूसरा बार रिवाइज कर चुके होंगे या कर रहे होंगे, ठीक है, समझ में आ गई बात। और जो स्टैंडर्ड बुक्स है, मुझे ये भी उम्मीद होगी कि जो स्टैंडर्ड बुक्स जैसे लक्ष्मीकांत हो गई है ना, जैसे जीसी लियोंग हो गई, विपिन चंद्रा हो गई, अ, अ, नितिन सिंघानिया हो गई, है ना, अ, और, और अन्य किताबें जो हैं हमारे रेफरेंस बुक्स जो सारे सब्जेक्ट्स की, वो आपकी ऑलमोस्ट कवर हो चुकी होगी या फिर आपने कवर कर ली होगी इन प्रोसेस में, राइट। ये, ये उस श्रेणी में आते हैं। जो बच्चे जिनके पास ओ, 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 एक सेकेंड, आगे कर लेते हैं इसको और, ठीक है। तो जो बच्चे अभी हमने डिस्कस जो किया है यहाँ पे ब्लैक, हम्म, जिनके पास प्रॉपर टाइम टेबल है, अपने टाइम टेबल को फॉलो कर रहे हैं, अपने स्केड्यूल को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, टाइम टेबल को फॉलो कर रहे हैं, स्केड्यूल को फाइनल कर रहे हैं, इनमें से दो तीन और बच्चे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो लोग हैं वो उनका सेकंड या थर्ड attempt होगा। कुछ ऐसे लोग होंगे जिनका फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स attempt होगा, ठीक है। मान लीजिए कि आपको तीन बार आपने प्रीलिम्स नहीं दिया, इस बार आप स्ट्रेटजी अपनी चेंज करके देखिए, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, लेकिन ऑफ कोर्स आप लोग दीजिए। जो लोग पहले प्रीलिम्स एग्जामिनेशन दे चुके हैं पूरी तैयारी के साथ, इस बार भी ये रिक्वेस्ट है कि पूरी तैयारी के साथ एकदम कुछ नहीं छोड़ना है, दीजिए एग्जाम, ठीक है। अभी टाइम है, आप पढ़ाई करिए।
और जो स्टूडेंट्स जिनका प्री निकला हुआ था, प्रीलिम्स निकला हुआ था, मेंस नहीं हो पाया, फॉर एग्जाम्पल जैसे इस बार अभी मेंस कई लोगों का नहीं हो पाया, लगभग 4000 कुछ स्टूडेंट्स थे, एस्पिरेंट्स थे जिनका नहीं हो पाया। निसंदेह अगर आपके पास attempt होगा तो प्लीज एग्जामिनेशन को आप दीजिए। 2023 आपकी आधी तैयारी, 80% तैयारी है, कहां पे आपको ध्यान रखना है आंसर राइटिंग में, ठीक है। आप देखिएगा कि कहां पे आप थोड़े से चूक गए थे, चाहे एथिक्स में, एसे में, ऑप्शनल में, इन तीनों को अपना होल्ड बनाइए और इन्हीं तीनों में फोड़ना है। अगर नहीं बन रहा है तो जीएस 1, 2, 3 इन तीनों में गहरी पकड़ बनाइए ताकि 120 30 से ऊपर मार्क्स जाए, ठीक है। तो ये तो उनकी बात हो गई जो लोग प्रोसेस में हैं कि पिछली साल नहीं हुआ, उसके पिछले साल नहीं हुआ, लेकिन हम देंगे, ठीक है। आप लोग तो बिल्कुल ही दीजिएगा, आप लोग की तो खैर, अ, इसमें संदेह ही नहीं है कि आप लोग नहीं देंगे। और कोई रीज़न अगर होगा तो फिर वो एक एक्सेप्शनल केस होगा कि शायद ये तैयारी नहीं है या घर में कुछ ऐसा काम है या फिर आप अपने निजी जीवन में, प्राइवेट जॉब में या फिर किसी और जॉब में इन्वॉल्व हैं, वो एक डिफरेंट एस्पेक्ट है, है ना। लेकिन तैयारी के पर्सपेक्टिव से अगर हम करें तो एग्जाम दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अभी भी वक्त है, 4 महीने हैं, अभी भी 4 महीने में लगभग 150 दिन हैं, 150 दिन में 150 गुणे 24 घंटे करेंगे, चलिए 150 गुणे 10 घंटे भी कर लीजिए तो कितना हो गया भाई, 1500 हो गया ना। तो 1500 घंटे, तो आप लोगों को वो इस हिसाब से सोचिए, ठीक है। हम वापस आते हैं अपने इस, इस, इस पूरे सेशन पे। अम, ये समझ में आ गया आप लोगों को? दो तीन और चीजें हैं इसमें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको फिर भी लगता है कि नहीं हम दे सकते हैं और, अ, लेकिन मन नहीं एक बना पा रहे हैं, तैयारी तो है, डर लग रहा है कहीं इस बार भी फेल हो जाए, है ना। देखिए ये हमेशा से रहता है। मैं ये कहता हूं आप लोगों से कि अभी अपने आप को किसी भी तरह मोटिवेट करिए, किसी भी तरह कोशिश करिए मोटिवेट करने की, क्योंकि अभी वो टाइम नहीं है जिससे आप डीमोटिवेट हों और अभी फैसला ले लें कि 2023 में मैं नहीं दूंगा। अभी इट्स टू अर्ली, मैं कह रहा हूं it's too early to जज फॉर यू, ठीक है। अभी खुद को मोटिवेटेड रखिए। आप याद करिए वो दिन जब आपने ये शपथ ली थी, फैसला लिया था कि मैं सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में कूदूंगा और जी जान लगाऊंगा, एक आईएएस, आईपीएस या फिर अपनी प्रेफरेंस की नौकरी पाऊंगा, है ना।
किसकी वजह से आप बनना चाहते हैं, माँ बाप की वजह से, समाज को ठीक करना चाहते हैं, वो नेचुरल फिनोमेना क्या थी वो याद रखिएगा, है ना। कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका योग्य बहुत होते हैं, बहुत अच्छा उनका बैकग्राउंड होता है, लेकिन किसी मेंटर के एब्सेंस की वजह से वो अच्छा नहीं कर पाते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको मैं पर्सनली जानता हूं और, अ, सिर्फ और सिर्फ मेरे होने से, उनके सर पर एक मेंटर होने से उन्हें एक वैलिडेशन मिलता है कि अरे हाँ अब मैं कर लूंगा, है ना। ऐसी ही कुछ बातें हमारी वन टू वन मेंटरशिप होती है जब हमारे जो पेड सेशंस होते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स का यही मानना है कि sir thank you so much, हमें बस एक, एक वैलिडेशन चाहिए था कि मैं कर सकता हूं या मैं कर सकती हूं, दैट इज इट। तो मैं आपको ये वैलिडेशन दे रहा हूं, आपकी लड़ाई खुद से है। The real fight is the person who is standing in front of the mirror, not everybody else in the examination hall. The real fight is how you can improve yourself and how you can be better from yesterday. आज आप कितना सीखे कल के अपेक्षा, आज आप क्या नया सीखे, अपने आप को कितना बढ़िया और योग्य बनाए कल के अपेक्षा में। क्या कल आपका आज से भी बुरा है, या फिर कल जितना पढ़ाई की आज नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो वो एक मोटिवेशन रखिए कि अब अगले कल और ज्यादा करूंगा, है ना, और नया कंसेप्ट सोचूंगा, ठीक है। ये पर्सपेक्टिव आपको रखना होगा, ठीक है। और सकारात्मक भाव से बिल्कुल पढ़िए, अभी बिल्कुल मत घबराइए, हम लोग हैं आपके साथ में। कोई भी कभी भी समस्या अगर आए कमेंट करके जरूर बताइए और हम लोग हमेशा अवेलेबल रहेंगे आपके लिए, ठीक है। तो ये पर्सपेक्टिव पूरा समझ में आ गया होगा आपको। कोई भी डाउट लगे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा और कोशिश करिएगा कि ये वीडियो उन सारे लोगों को शेयर करें जो अभी दुविधा में हैं, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हम लोग मिलते हैं अगले सेशन में, अगले वीडियो में। जय हिंद।